नमस्कार, मैं हूं शिवशंकर पांडे और आप देख रहे हैं SSP News की नई पहल चुनावी यात्रा। और हम इस दौरान पहुंचे हैं नावाटाड़ पंचायत, जहां से आलोक यादव की पत्नी निर्मला देवी चुनावी मैदान में उतरे हैं। आज हम इनसे जानेंगे कि इनकी चुनावी मुद्दा क्या-क्या हैं। बोलिए। हाँ,
सभी पंचायत ग्राम वास वासियों को हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। यहाँ मुख्य बाज़ार लगती है। सैकड़ों महिला लोग आती है। उन लोग के कोई शौचालय के व्यवस्था नहीं है। उन लोग के व्यवस्था शौचालय के दूँगी।
जी, आपने देखा कि मुख्य बाजार में नावाटाड़ पंचायत स्थित है और यहाँ सैकड़ों महिलाएं बाहर से आती हैं और उनके शौचालय की व्यवस्था नहीं होने के कारण महिलाओं को बहुत कठिनाई का सामना करना पड़ता है और शर्मिंदा होना पड़ता है, ऐसा उम्मीदवार निर्मला देवी का कहना है। हम जानेंगे आलोक जी से कि इस बार चुनावी मुद्दा क्या-क्या होंगे।
इस बार सर्वप्रथम सभी प्रखंड वासियों को, पंचायत वासियों को हृदय से प्रणाम। मेरा मुद्दा इस वर्ष पंचायत को एक मॉडल के रूप में देना चाहता हूं, जिसमें सभी सुविधाएं जितनी भी हैं पंचायत से संबंधित, सब पर हमारा फोकस रहेगा और सभी पर हम बारी बारी से काम करूंगा और पंचायत को एक मॉडल दूंगा, आदर्श पंचायत बना कर रहूँगा इसको। यही मेरा मेन मुद्दा है।
जी आलोक जी, आप दो बार आपकी पत्नी चुनाव में खड़ी हुई और दोनों बार हार का सामना करना पड़ा, इस पर आप क्या बोलेंगे? क्या आपने चुनाव हारने के बाद मंथन किया था इस पर?
हाँ जी, बिल्कुल किया था। दो बार पंचायत चुनाव में हार मिली, उसके मैं खुद जिम्मेवार हूँ। मेरा जनसंपर्क ठीक से नहीं रह पाया और मैं पूरी मेहनत से काम नहीं किया, उसका परिणाम हमको हार के रूप में देखने पड़ा। पब्लिक में सब पब्लिसिटी बहुत अच्छी रही हमारा, जितने मेहनत किए उससे कहीं अधिक लोग हमको चाहा और इस बार पब्लिसिटी बहुत अच्छी है। लोगों के बीच में मैं अच्छे से मुद्दा रख पा रहा हूँ और अच्छा लोग को रिस्पांस मिल रहा है और इस बार मैं चुनाव निश्चित रूप से निकाल रहा हूँ।
तो क्या आपने इस बार चुनाव लड़ने की रणनीति बदली है?
हाँ, बिल्कुल बदली है। पहले के अपेक्षा इस बार नए नीति नीति से चुनाव लड़ रहा हूँ और जो भूल हुई है उसमें सुधार किया हूँ और अबर बार भूल नहीं है, अब की अच्छा से चुनाव मैं लड़ रहा हूँ।
आलोक जी, आप पर जातिवाद का भी आरोप लगते रहते हैं कि अगर जादव जी अगर चुनाव जीत कर आते हैं तो यहाँ जादव जी के चलते चलेगा, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? आप सब जात को लेकर चलेंगे या फिर आप जाति विशेष पर ही आप हावी रहेगा? ऐसा मार्केट में हवा है अभी तक।
यह बात तो बिल्कुल निराधार है। सर्वप्रथम तो विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है मेरे प्रति कुछ बोलने के लिए, इसलिए मुद्दा बनाने के लिए यह बात को रखा जाता है। तो वह कमियां निकालने के लिए, हमको बदनाम करने के लिए जातिवाद का मुद्दा बना रहे हैं। अगर जातिवाद की मुद्दा रहती तो जात के लिए हम कहाँ किसी के प्रति किसी से लड़ाई झगड़ा या किसी के पक्ष में कोई हम अपना गुट बना के किसी के साथ में कोई वाद विवाद कभी अगर हुआ है तो हम मान लेंगे कि हम जातिवाद करते हैं। कभी
आलोक जी, आप एक अभी वायरल हो रहा है फेसबुक व्हाट्सएप पे कि आप खरीद फरोख्त का मामला आ रहा है, जो एक कैंडिडेट को आप बार बार बयान भी बदला जा रहा है और ये जनता में कंफ्यूजन है क्या कि रियलिटी क्या है, तो क्या आप इस पर आप दो शब्द बोल पाएंगे?
एकदम बोलूँगा और मैं बोलना भी चाह रहा था। अभी पहले बता के गए कि विपक्ष के पास मेरे प्रति कोई मुद्दा नहीं दिख रहा है, तो अनर्गल बातें बिना वजह के, बिना कोई सबूत का, बिना कोई तर्क का संगत का अनर्गल बातें कर रहे हैं कि हम खरीद फरोशी कर रहे हैं, जबकि विपक्ष ही खरीद फरोशी में लगे हुए हैं। वो जिस व्यक्ति ने, जिस व्यक्ति के प्रति खरीद फरोशी का आरोप लगा है, वह व्यक्ति को किडनैप करके 24 घंटा रखा गया है उसके घर में और हम पर आरोप लगता है, जबकि वह व्यक्ति स्वेच्छा से आकर हमको समर्पण किया, साथ देने की वादा किया। अगर इसकी जांच किया जाए तो उसको प्रत्यक्ष में पूछा जाए कि हाँ हम उसको साथ में क्या खरीदी की है, क्या दबाव बनाए। वो स्वेच्छा से आए मेरे पास और बोले कि नहीं चाचा जी, आपके साथ में हम रहूँगा रहूँगा, आपका विचार व्यवहार, आपका जो पंचायत के प्रति जज्बा है, पंचायत को विकास की ओर ले आने के लिए आपसे हम प्रभावित हैं, आपके साथ में रहना चाहता हूँ। तो फिर इसमें खरीद फरोशी की बात ही नहीं। जिस व्यक्ति के प्रति खरीद फरोशी की बात इल्ज़ाम लगाया गया है, उस व्यक्ति को खिला पिलाकर उसका मोबाइल को छीन लिया गया है और मोबाइल के माध्यम से वो दूसरे व्यक्ति पोस्ट कर रहे हैं। जिस व्यक्ति ने जो शब्द लिखे हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, वह व्यक्ति के पास वो सेंटेंस उनके पास है ही नहीं।
अगर अगर अभी हम कैंडिडेट को ला दिया जाए जो अभी आरोप लगा रहे हैं, तो क्या आपके पक्ष में वो बोल पाएंगे या नहीं?
एकदम बोलेंगे। जो मैं किया हूँ नहीं किया हूँ उसका आरोप मेरे सामने कैसे लगा देंगे? और वो एकदम बिल्कुल बोलेंगे। मैं वैसा कुछ उनके साथ में अभद्र व्यवहार नहीं किया हूँ, न कोई दबाव बनाया हूँ, न कोई प्रलोभन दिया हूँ।
तो स्वेच्छा से आए आपके
वो स्वेच्छा से मेरे पास आए और मेरे घर पर आए हैं। वो आने के बाद वो स्वेच्छा से स्वीकार किए हैं। मैं हूँ और निष्पक्ष हूँ, कभी मैं गलत करना नहीं चाहता हूँ और न कभी गलत हमसे होगी।
आपकी जनता से अपील क्या होगा इस बार? क्या अपील करेंगे?
जनता से अपील मेरा यही रहेगा, सभी जनता से अपील मेरा यही है कि एक बार हमको पंचायत को सेवा करने का मौका दिया जाए और इसको मैं वादा करता हूँ कि इसको एक मॉडल के रूप में दूंगा।
यह काम आपको हमको बनते ही छः महीना के बाद दिखने लगेगा। हमको योजना पर आधारित काम नहीं करना है। जो मूलभूत सुविधाएं सरकार के द्वारा यहाँ चल रही है उसको केवल सुदृढ़ कर दूंगा। पंचायत एक अलग मॉडल में दिखने लगेगा। बहुत से मुद्दाएं हैं, पूरे एक एक गिनाऊंगा तो बहुत समय लगेगा। जैसे शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग,
देखिए ये सब तो फंड आ रहे हैं सरकारी। मेन मुद्दा होता है पंचायत में, क्या पंचायत धरातल पर सही ढंग से आप उतार पाते हैं नहीं, ये मुद्दा होता है। तो क्या आप सही ढंग से आप धरातल पर उतार पाएंगे सभी?
तो बस उसी के बात हम करना चाह रहे हैं कि जो सुविधाएं सरकार दे रही है वो हम लोग तक नहीं पहुंच पा रहा है। उसको पहुंचाना पंचायत का काम है और पंचायत सूता हुआ रहेगा तो पंचायत के जो योजना है जन जन तक नहीं पहुंच पाएगा, अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुंच पा रहा है। जो पहले प्रतिनिधि रह चुके बारह बरस, वो अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुंच पाया, न उस तरह का कोई कार्यकाल उनके साथ रीजन में रहा जो पर, जनता से जनता को प्रभावित कर सके। मैं जनता से अपील करता हूं कि एक बार हमको मौका दें और पंचायत को एक मॉडल के रूप में मैं पेश करूंगा। यह मैं पूरे निष्ठा और वादा करता हूं कि किसी को किसी प्रकार का शिकायत का मौका नहीं दूंगा। सभी के साथ में चलकर सभी का विकास करूंगा।
जी। तो आप देख रहे थे SSP News की नई पहल पंचायत यात्रा, और यह यात्रा आज यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगले दिन अगले पंचायत में हम आते हैं। धन्यवाद।